Hello friends, आज मैं Crompton Optimus हंड्रेड के छोटे भाई crompton optimus sixty five litre वाले मॉडल की unboxing करने जा रहा हूं। इससे पहले मैंने Crompton Optimus हंड्रेड का रिव्यू और क्लीनिंग वीडियो बनाया है, तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। और मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। मैं इसके बॉक्स को ओपन करने जा रहा हूं, पर ओपन करने से पहले मैं आपको दिखा दूंगा कि इसके बॉक्स पे क्या क्या मेंशन किया गया है। इसके सारे स्पेसिफिकेशंस में आप देख सकते हैं कि इसके साइड में लिखा हुआ है ये दो सौ वाट पावर कंज्यूम करता है, पैंसठ लीटर का कूलर है, वन ईयर इसकी वारंटी है। और इसमें आपको हाईएस्ट एयर डिलीवरी मिलती है, मोटर ओवरलोड प्रोटेक्शन मिलता है, ऑटो फिल फंक्शन मिलता है, हनीकॉम्ब कूलिंग पैड्स मिलते हैं, एक्स्ट्रा लार्ज साइज का आइस चैम्बर मिलता है और पैंसठ लीटर टैंक कैपेसिटी है। ये इसमें आपको ईजी ड्रेन फंक्शन मिलता है और वर्टिकल लूअर्स का मूवमेंट मोटराइज मिलता है, कैस्टर व्हील लगे हुए हैं और मॉस्किटो नेट भी लगा हुआ है। इसके अपोजिट साइड में भी सेम चीज़ लिखी हुई है, आप चाहें तो देख सकते हैं। अब हम देखते हैं कि इसके फ्रंट में क्या क्या लिखा हुआ है। फ्रंट में आप देख सकते हैं कि इस पर न्यू इजी ड्रेन फंक्शन लिखा हुआ है और इसके नीचे एक क्रॉम्पटन इस कूलर का चित्र बना हुआ है और कुछ नहीं है। तो चलिए इसको हम अनबॉक्स करके देखते हैं। मैंने इस कूलर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, आप अगर इसको परचेस करना चाहें तो इसकी डिटेल को वहां जाके चेक कर सकते हैं और इसको परचेस कर सकते हैं। दोस्तों, इसको अनपैक करने के बाद सबसे पहले हमें ये इसमें एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिलता है, आप देख सकते हो। इसकी फ़िलहाल मुझे ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद आप उसके नीचे आएंगे तो ये जो कंट्रोलिंग नॉब्स हैं तीनों, इनकी क्वालिटी पिछले जो मेरा पुराना कूलर है, दो साल पुराना Crompton Optimus हंड्रेड वाला, उससे इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी हो गई है। और उस पर यहाँ पे ये wide angle throw, humidity control और ये सब लिखा हुआ नहीं था, auto drain function, ever last pump, ये सब इस पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। और दोस्तों अगर हम और नीचे आते हैं तो इसमें फुल्ली कोलैप्सिबल लूअर्स मिल सकते हैं। देखिए ये थोड़ा सा अभी टाइट है, लेकिन जैसे जैसे हम इसको यूज करेंगे तो ये लूज हो जाएगा। और ये सबसे नीचे इसमें आपको वाटर इंडिकेटर मिल जाता है। अब दोस्तों हम देखते हैं, देखिए इसमें एक बड़ा सा आइस चैम्बर मिला हुआ है और इसमें आपको ये Crompton Optimus को कैसे असेंबल करना है उसका एक गाइड मिलता है। और ये कैस्टर व्हील्स हैं, फाइव कैस्टर व्हील्स मिलते हैं आपको इसके साथ, ताकि आप इसमें फिट कर सको।
इसमें आप कम से कम दस किलो तक बर्फ़ आराम से डाल सकते हैं। उसके बाद आप अगर इसमें साइड में देखते हो तो आपको साइड में मॉस्किटो नेट मिल जाएगा। इस नेट की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। आपने अगर Crompton Optimus हंड्रेड के रिव्यू में नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। इससे कूलर के अंदर डस्ट और मॉस्किटो नहीं जाते हैं। पीछे भी और इस साइड भी आपको मॉस्किटो नेट मिल जाते हैं, ये देखिए। और आप इसमें अंदर देख सकते हो कि यहाँ पर हनीकॉम्ब कूलिंग पैड्स लगे हुए हैं। इन कूलिंग पैड्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और अगर आप इसको हर साल यूज करने के बाद कूलर रखने से पहले एक बार साफ़ कर देते हैं तो उसके बाद इसकी लाइफ काफ़ी अच्छी हो जाएगी और ये कम से कम पाँच साल तक चलेंगे, उसके पहले नहीं ख़राब होंगे। और नीचे आने पे आप देखते हो कि ये हमको कूलिंग कंट्रोल नॉब मिल जाता है। इसमें लो पे करेंगे तो लो कूलिंग होगी और हाई पे करेंगे तो हाई कूलिंग होगी। और अगर आपके कमरे में ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो रही है तो आप इसको लो कूलिंग पे कर दीजिए। लो कूलिंग होने पे टैंक के अंदर पानी कम गिरता है और वो मैनुअली ह्यूमिडिटी थोड़ा सा कम कर देता है। और ये हमको नया मिला हुआ है, ये मेरे हंड्रेड लीटर के कूलर में नहीं था, ये नया है। यहाँ पे आप पाइप कनेक्ट करके डायरेक्ट इसको फिल कर सकते हो टैंक को। और ये आप देख सकते हैं कि यहाँ हमें ऑटो ड्रेन प्लग मिलता है, इसको निकाल दें और इसके साथ में हमको ये ये मिला हुआ है, इसको यहाँ पे लगा देना है। और इसको लगाने के बाद आप इस कंट्रोल नॉब को ऑटो ड्रेन मोड पे लगा दीजिए और पंप को ऑन कर दीजिए तो पानी आपका ऑटो ड्रेन हो जाएगा। और इधर हम आते हैं तो यहाँ हमको ऑटो फिल फंक्शन मिल जाता है। इस ऑटो फिल फंक्शन के लिए हमको एक साथ में पाइप कनेक्टर मिला हुआ है, इसको हम यहाँ पे फिट कर देंगे। और उसके बाद इसको यहाँ पे लगाने के बाद इसको पाइप में लगा के पाइप को टैप से कनेक्ट करके कूलर को चला के छोड़ दीजिए। तो ये जब ऑटो फिल हो जाएगा तो इसके अंदर एक बलून वाल्व लगा हुआ है जिसको फ्लोट वाल्व भी बोलते हैं। वो जब भर जाएगा तो वो ऊपर आ जाएगा और पानी भरना बंद हो जाएगा। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप इसको ऑटो फिल फंक्शन में लगाएं रहें तो टैप का प्रेशर कम हो, उसको थोड़ा सा ही खोलें, ज़्यादा खोल देंगे तो दिक्कत हो जाएगी। मैं कूलर को ऑटो ड्रेन नहीं करता हूँ, इसलिए मैं इसको निकाल के इसका ड्रेन प्लग लगा देता हूँ, क्योंकि मैं ऑटो ड्रेन कभी नहीं करता हूँ। मुझे हमेशा पानी इसका ख़त्म कर देता हूँ। दो दिन तक पानी चलता है इसका, अगर आप लगातार कंटिन्यू यूज कर रहे हैं तो। लेकिन ये हंड्रेड लीटर के केस में था, सिक्सटी फाइव लीटर के केस में ये होगा कि ये एक दिन से ज़्यादा चलेगा शायद से। उसके बाद मैं यूज़ करके बताऊंगा आपको। अब इसका हम मॉस्किटो नेट लगा देते हैं। उसके बाद इसको हम नीचे इसका कैस्टर व्हील लगा के फिर आपको एयर डिलीवरी दिखाते हैं। तो चलिए जल्दी से हम इसमें कैस्टर व्हील लगा देते हैं। और इसको लगाने का सबसे आसान तरीका मेरे पास ये है कि इसको लेटा दूं, उसके बाद इसमें कैस्टर व्हील लगाऊं। तो इसके अंदर एक हल्की सी आवाज़ आई है, शायद एक नट एक्स्ट्रा है। पहले भी मेरे पुराने कूलर में भी एक स्क्रू एक्स्ट्रा पड़ा हुआ था इसमें। ये देखिए, इसमें पांच कैस्टर व्हील साथ में मिलते हैं, जिसमें से जिसमें से इन दो कैस्टर व्हील्स में आपको लॉक मिलते हैं। ये दोनों कैस्टर व्हील्स फ्रंट के साइड में जाएंगे और बाकी सारे कैस्टर व्हील्स को आपने आप पीछे और बीच में लगा सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो, इसमें असेंबलिंग गाइड में Crompton Optimus हंड्रेड लीटर के लिए फाइव व्हील्स दिए हुए हैं और Crompton Optimus sixty five litre में फोर व्हील्स दिए हुए हैं। तो क्योंकि मैंने सिक्सटी फाइव लीटर का कूलर ख़रीदा हुआ है तो मुझे इसमें चार व्हील ही लगाने हैं, बाकी एक व्हील मेरे पास एक्स्ट्रा पड़ा रहेगा। तो ये बैक का साइड है, इसलिए इसमें हम बिना लॉक वाले कैस्टर व्हील को लगाएंगे। फिर यहाँ फ्रंट के साइड में हम इसमें लॉक के साथ वाले कैस्टर व्हील लगाएंगे। और इसमें ये आप देख सकते हो, यहाँ सबसे नीचे आपको ड्रेन करने के लिए एक प्लग दिया हुआ है रबड़ का। इसको आप निकाल के जब भी सीज़न ख़त्म हो जाए तो साल भर के बाद निकाल के पानी ड्रेन करके फिर इसको लगा के रख दीजिए। इससे आपका टैंक पूरी तरह से खाली हो जाएगा और आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। इसके साथ हमको स्क्रू का एक पैकेट मिलता है, इसी स्क्रू से हमको कैस्टर व्हील्स को लॉक करना है। तो चलिए जल्दी से हम इसके कैस्टर व्हील्स को लगा देते हैं। दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने इसके कैस्टर व्हील्स को असेंबल कर दिया है। अब यहाँ पे आपको लॉक मिलता है, ये नीचे की तरफ रहेगा तो आपका व्हील लॉक हो जाएगा और ये घूमेगा नहीं। और जब भी आप इसको कहीं ले जाना चाहें तो इसके लॉक को हमेशा खोल दें, ध्यान रखिए कि ये खोल दें उसके बाद आगे पीछे करें, नहीं तो लॉक टूटने का डर रहेगा। दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरा कूलर चलाने के लिए अब रेडी है। अब इसको हम इसमें पानी भर के चलाते हैं, फिर इसके हम नॉइज़ लेवल की टेस्टिंग करते हैं और मैं आपको बताता हूं कि ये कितनी दूर तक हवा फेंक सकता है। वैसे जिस हॉल में मैं खड़ा हूं ये हॉल सत्रह फीट लंबा है, तो इस हॉल के लिए तो मैंने आपको हंड्रेड लीटर वाले crompton optimus का भी दिखाया था कि काफ़ी अच्छी हवा फेंकता है, तो इसकी भी हम देख लेते हैं कि एयर डिलीवरी कैसी है। दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे पाइप लगा दिया है। ये मेरे दो साल पुराने वाले कूलर में यहाँ पे वाटर इनलेट नहीं दिया हुआ था, लेकिन इसमें दिया हुआ है, जो कि बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट है, क्योंकि पहले मुझे मॉस्किटो नेट उठाकर उसके बाद यहाँ पे पाइप लगाना पड़ता है उसमें, लेकिन इसमें यहाँ पे आप पाइप लगा के आराम से पानी को भर सकते हैं। और अगर आप ऑटो फिल प्रोविज़न पे यहाँ पे पाइप कनेक्ट करते हैं तो इससे पानी बहुत स्लो जाता है और नल का प्रेशर भी स्लो रखना पड़ता है। आप देख सकते हो यहाँ पे पानी भर रहा है काफ़ी तेज़ी से। अभी इसको लगाए हुए सिर्फ एक मिनट हुआ है और एक मिनट में ये मीडियम तक पहुँचने वाला है।
A few moments later.
दोस्तों आप देख सकते हो कि ये पानी कितनी जल्दी भरा है। अभी सिर्फ तीन चार मिनट ही हुए होंगे और इसकी पैंसठ लीटर की टंकी भर गई है। तो चलिए अब जल्दी से हम इसका नॉइज़ लेवल और एयर डिलीवरी चेक कर लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि मैंने फैंस को बंद कर दिया है ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि इस कूलर की एयर डिलीवरी कैसी है। अब हम इस कूलर को चला देते हैं। तो पहले हम इसका प्लग लगाएंगे। इसका मैंने पावर ऑन कर दिया है और अब हम इसका पंप भी ऑन कर देते हैं, पंप एंड स्विंग पे। और आप देखिए कि इसमें हाई कूलिंग पे सेट है। पानी आने में सिर्फ और सिर्फ दो से तीन सेकंड लगे हैं। दो से तीन सेकंड में पानी आइस चैम्बर में आ गया है। तो अब इसको हम इसके फ़ैन को ऑन कर देते हैं और देखते हैं कि इसकी एयर डिलीवरी कैसी है। तो इसको हम बंद कर देते हैं आइस चैम्बर को। अब मैं इसके जस्ट बगल में खड़ा हूँ, आप इसका नॉइज़ सुन सकते हो कि कितनी नॉइज़ करता है। और एयर डिलीवरी के लिए आप देख सकते हैं कि ये पर्दा जो है मेरा ग्यारह फीट के बाद लगा हुआ है, पूरा हॉल सत्रह फीट का है, तो उधर भी काफ़ी अच्छी हवा आ रही है, आप देख सकते हैं। और देखिए मेरा कूलर इतनी दूर लगा हुआ है। एयर डिलीवरी की बात करें तो इसकी एयर डिलीवरी बहुत अच्छी है। मैं इस कमरे के दूसरे छोर पे बैठा हुआ हूँ, इससे सत्रह फीट दूरी पे, और यहाँ पे हवा इसकी काफ़ी अच्छी आ रही है। और अगर कूलिंग की बात करें तो अभी ये कूलर नया है, इसलिए इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा रूम को कूल करने में। बाकी एयर डिलीवरी तो काफ़ी अच्छी है ही। और क्योंकि ये नया नया है तो इसको सबसे पहली बार में चलाया है, इसीलिए इससे थोड़ी सी दुर्गंध आ रही है। लेकिन वो जब हनीकॉम्ब पैड पूरी तरह से भीग जाएगा तो उसके बाद फर्स्ट यूज के बाद वो दुर्गंध चली जाती है और उसके बाद आपको उससे कोई भी गंध नहीं आएगी। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा कूलर है, मैं इसको आपको ज़रूर रिकमेंड करूंगा। इसका नॉइज़ लेवल भी कम है, एयर डिलीवरी तो कमाल की है, और इसका जो टैंक है वो भी बड़ा है, एक दिन से ज़्यादा आपका पानी चल जाता है, तो बहुत ही अच्छा कूलर है। और मैंने इसको अमेजन से ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये में ख़रीदा है। आपके एरिया में आपके सेलर के हिसाब से थोड़ा सा प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन इस प्राइस में ये कूलर बेस्ट है। इससे अच्छा कूलर आपको इससे अच्छी डिलीवरी वाला नहीं मिलेगा। मैंने बहुत सर्च किया लेकिन कोई भी कूलर ऐसा नहीं है जो इतनी एयर डिलीवरी के साथ इस प्राइस रेंज में आता हो। मैंने इस कूलर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, आप अगर इसको परचेस करना चाहें तो इसकी डिटेल को वहां जाके चेक कर सकते हैं और इसको परचेस कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊं तो आपको उसको नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर इस कूलर से या Crompton Optimus hundred litre cooler से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट की रिप्लाई ज़रूर करूंगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, टाटा, बाय बाय।